हमारे देश के अधिकतर शिक्षकों का मानना है कि छात्रों के कौशल और व्यक्तिगत विकास पर अधिक जोर दिए जाने की बहुत आवश्यकता है। वर्तमान शिक्षा प्रणाली में इसकी कमी महसूस की जा रही है। अध्यापक मानते हैं कि विद्यार्थियों की सफलता को जांचने या मापने या परखने के लिए शैक्षिक, ज्ञानात्मक और व्यक्तिगत विकास सबसे महत्वपूर्ण मानक होता है। शिक्षकों का यह भी मानना है कि किसी भी कक्षा में प्रवेश लेने वाले आधे विद्यार्थियों में आवश्यक कौशल की कमी होती है, जो उस स्तर के लिए ज़रूरी होता है। शिक्षकों की राय यह है कि शिक्षा प्रणाली संपूर्ण ज्ञान हासिल करने के आधार पर होनी चाहिए, जबकि यह परीक्षा के आधार पर अधिक केंद्रित है। हमारी शिक्षा प्रणाली को विद्यार्थियों में आवश्यक नतीजे हासिल करने के साथ साथ आगामी आने वाली चुनौतियों का सामना करने में सक्षम बनाया जाना चाहिए। पिछले दशक के मुकाबले में पढ़ाई के माहौल में काफ़ी सुधार हुआ है। स्कूल और उच्च शैक्षणिक संस्थान के शिक्षक यही मानते हैं। आज आवश्यकता इस बात की है कि हमारे बच्चों को शिक्षकों और उनके विचारों का सम्मान करने की पुरातन परंपरा का पालन करना चाहिए। आज हमारे सामने सबसे बड़ी सामाजिक समस्या पैदा हो रही है, युवाओं का नशे का शिकार होना, जो देश के भावी कर्णधार हैं, आज वही सबसे ज़्यादा नशे के शिकार हो रहे हैं, जिनको देश की उन्नति करने के लिए ऊर्जा लगानी थी, वे आज अपनी शारीरिक और मानसिक ऊर्जा नशे के कारण चोरी, लूटपाट और हत्या आपराधिक कृत्य कर रहे हैं। जिस तरह से टेक्नोलॉजी विकसित हुई है, ठीक उसी प्रकार से नए उत्पाद भी सामने आ रहे हैं। सांप्रदायिक वैमनस्य हिंसा से समाज पर दूरगामी प्रभाव पड़ सकता है, जिससे समाज के अंदर वैमनस्यता जन्म ले सकती है। राजनीति के अलावा अलग अलग गुटों का छद्म स्वार्थ हिंसा की ज़मीन तैयार करता है। धार्मिक और क्षेत्रीय भावनाओं को भड़काने और उनसे सहानुभूति रखने वालों के अपने अपने हित एवं औचित्य होते हैं। सांप्रदायिकता को वैधता प्रदान करने के लिए हर समुदाय अपना तर्क गढ़ता है। खुद को सहिष्णु बनाने और उदार मानना और उदारवादी कहना, दूसरों को कट्टर और शंका की दृष्टि से देखना उचित नहीं है। लोग कहते हैं कि मुट्ठी भर लोग धार्मिक जुनून भड़काकर लोगों के दिमाग के अंदर जहर भरते रहते हैं। आज भी मौका मिलता है, विषवमन से नहीं चूकते हैं। वे हमारे आपसी पूर्वाग्रहों, अविश्वासों का फ़ायदा उठाते रहे हैं। इसका दुष्परिणाम यह होता है कि देश में कहीं ना कहीं दंगे भड़का जाते हैं। नुकसान आम जनता को अपनी जान माल से चुकाना पड़ता है। देश को आंतरिक नुकसान होता है। भारत का पहला नेविगेशन उपग्रह अंतरिक्ष में स्थापित हो गया है। यह वैज्ञानिकों की कड़ी मेहनत का नतीजा है। अब तक भारत संचार से संबंधित उपग्रह भेजता रहा है। नेविगेशन उपग्रह का उपयोग धरती पर ठीक ठीक स्थान बताने के लिए होता है। भारत सात उपग्रहों की एक प्रणाली विकसित कर रहा है। इस प्रणाली को भारतीय क्षेत्रीय नौवहन उपग्रह प्रणाली के नाम से जाना जाता है। अभी तक भारत के अंदर दूसरे देशों की प्रणाली का इस्तेमाल हो रहा था। दूसरों की प्रणाली इस्तेमाल करने पर खतरा यह हो सकता है कि युद्ध के दौरान अथवा किसी दूसरे नाजुक मौके पर संबंधित देश प्रणाली का इस्तेमाल करने से मना कर सकता है। इसका एक और बड़ा फ़ायदा यह है कि हम अपनी प्रणाली का इस्तेमाल अपनी रक्षा और सैनिक ज़रूरत के अनुसार ज़्यादा अच्छी तरह से कर सकते हैं। इस प्रकार भारतीय प्रणाली का उपयोग दो तरीके से हो सकता है। आम लोगों के लिए एक सेवा होगी और एक किस्म सिर्फ सेना से संबंधित सुरक्षा एजेंसियों की जानकारी के लिए होगी। बाकी देशों की प्रणालियाँ काफ़ी विकसित हैं। अमेरिका, रूस और चीन के पास एक तरह के बहुत से उपग्रह जिससे ये देश संसार पर पैनी नज़र रखते हैं। स्थापित उपग्रह से अब भारत की प्रणाली का भी विस्तार किया जा सकेगा। अपनी नेविगेशन प्रणाली का सबसे बड़ा फायदा यह है कि अपनी ज़रूरत के हिसाब से बना सकते हैं। असैनिक इस्तेमाल के लिए हम दूसरे देशों को इसकी सेवाएँ दे सकते हैं। नेविगेशन प्रणाली की सैनिक क्षेत्र में उपयोगिता बहुत है। इससे दुश्मन की गतिविधियों पर नज़र रखी जा सकती है, आतंकवादियों के ठिकाने खोजे जा सकते हैं, प्राकृतिक आपदाओं के समय इस्तेमाल बखूबी किया जा सकता है। जिन जिन जगहों पर जाना नामुमकिन हो, वहाँ के ठीक ठीक हालात नेविगेशन उपग्रह के माध्यम से जाने जा सकते हैं। सड़क, जल और हवाई परिवहन को सुरक्षित बनाने में इसका इस्तेमाल होता ही है। अमेरिका आधुनिक सूचना साम्राज्य के माध्यम से दुनिया के कोने कोने में होने वाली बातचीत पर नज़र रखता रहा है। ऐसी स्थिति का प्रतिकार तभी हो सकता है जब सूचना व संचार माध्यमों का विकेंद्रीकरण हो। भूमंडलीकरण के दौर में यह स्वाभाविक है कि देश बहुत सारी तकनीक या प्रणालियाँ साझा करे, लेकिन आत्मनिर्भरता और तकनीकी मामलों में ना पिछड़ना भी बहुत ज़रूरी है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि अंतरिक्ष विज्ञान भविष्य का विज्ञान है और आवश्यक है कि भारत इस विज्ञान के क्षेत्र में पिछड़ ना जाए। प्रसन्नता की बात है कि कम पूंजी के बावजूद भारतीय वैज्ञानिकों ने सूझबूझ से दुनिया के सबसे सस्ते अंतरिक्ष कार्यक्रम को सफल बनाया है। मैं जानता हूँ कि अब भारत कई विकासशील देशों को कम लागत पर बेहतर तकनीकी साधनों को उपलब्ध करवा सकता है। माननीय अध्यक्ष महोदय, हमारे देश की सबसे अधिक वन संपदा हमारे प्रदेश में मौजूद है। यह प्रदेश बहुत भाग्यशाली है। मैं ईश्वर को धन्यवाद देता हूँ। जब से देश में वन संरक्षण अधिनियम लागू हुआ है, उससे हमारे हाथ बाँध दिए गए हैं। अगर हमें सड़क बनानी होगी, उसकी मंजूरी वन संरक्षण अधिनियम के तहत केंद्र सरकार से लेनी पड़ेगी। यदि तालाब बनाना होगा, उसकी मंजूरी केंद्र सरकार से लेना पड़ेगी। यदि बिजली की लाइन डालनी है तो भी केंद्र सरकार से मंजूरी की ज़रूरत पड़ेगी। स्टॉप।